Hello and welcome to RDX music store. आज मैं एक नया वीडियो लेके आया हूँ टकारा के T six double one two karaoke speaker and T seven double one two karaoke speaker में कंपैरिजन को लेके। बहुत ही दिनों से ये वीडियो पेंडिंग था और बहुत लोगों के सवाल थे कि इन दोनों स्पीकर्स में क्या डिफरेंस है, हमें कौन सा स्पीकर लेना चाहिए। एक और सवाल था कि टकारा में इतने सारे मॉडल्स क्यों आ रहे हैं और सर नए नए मॉडल आ रहे हैं तो कौन सा स्पीकर परफेक्ट है, कौन सा स्पीकर हमें लेना चाहिए। तो दोस्तों कंपनी अगर कोई स्पीकर बना रही है और स्पीकर लेके आ रही है इंडिया के मार्केट में तो आपको ये पहले से थोड़ा सा आ, आ, सोचना चाहिए कि हर अलग अलग स्पीकर का डिज़ाइन है, हर हर स्पीकर का अलग अलग जो है वाटेज है और हर स्पीकर का जो है अलग अलग प्राइसिंग रेंज और फीचर्स भी हैं। तो हर किसी वीडियो का एक पर्टिकुलर अलग अलग यूज़ है। आपको कौन सा स्पीकर ख़रीदना है ये तो आपको एक कॉल कर कॉल करके ही डिस्कस करना चाहिए कि हमारी ये रिक्वायरमेंट है और हमारी ये रिक्वायरमेंट में पर्टिकुलर कौन सा स्पीकर परफेक्ट रहेगा। तो बहुत सारे मॉडल्स हैं, आपको उसके लिए पूछना ही पड़ेगा कि हमारी रिक्वायरमेंट में कौन सा फिट पड़ेगा। लेकिन आज का ये मेरा वीडियो था टकारा के T six double one two और T seven double one two जो कि ऑलमोस्ट सिमिलर स्पीकर्स हैं, इनमें क्या डिफरेंस है ये डिफरेंस बताने के लिए मैंने आज ये वीडियो बनाया है। इसमें मैं कोई साउंड टेस्टिंग नहीं करने वाला हूँ, ये केवल कंपैरिजन बताने के लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। आपको अगर साउंड टेस्टिंग सुनना है और karaoke singing experience इन स्पीकर्स के सुनना है तो मेरे बहुत सारे वीडियो पहले ही यूट्यूब पे अवेलेबल हैं, मैं उनका डिस्क्रिप उनका लिंक जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से इनका साउंड टेस्टिंग सुन सकते हैं। तो आइए चलिए दोस्तों, पहले इन दोनों की सिमिलरिटीज़ के बारे में बात कर लेते हैं। दोनों ही टी सिक्स बारह इंच के स्पीकर के साथ ये स्पीकर बने हैं और ये दोनों वुडन बॉडी में स्पीकर हैं। इनमें आपको दो वायरलेस माइक, एक रिमोट, एक अडाप्टर और एक मैनुअल साथ में मिलने वाला है। Bluetooth connectivity, USB connectivity, SD card connectivity, ये सारी चीज़ें आपको मिलने वाली है। माइक प्रायोरिटी और चार्जिंग फैसिलिटी, because ये दोनों बैटरी पे चलते हैं, और ऑक्स इनपुट, ऑक्स आउटपुट, ये सारी इन चीज़ें आपको इन स्पीकर में मिल जाएंगी। रिकॉर्डिंग भी मिल जाएगा, रिकॉर्डिंग में थोड़ा सा डिफरेंस है तो वो डिफरेंस मैं आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा। आपको दोनों में एफएम सुनने को भी मिल जाएगा और आप इन दोनों स्पीकर्स को एक्सटर्नल बैटरी से भी कनेक्ट कर सकते हैं। ट्वेल्व वोल्ट की एक्सटर्नल बैटरी सपोर्टेड है। तीन इंच का ट्विटर लगा हुआ है, ये आप देख सकते हैं अंदर यहाँ पर, और इस स्पीकर में तो नज़र नहीं आएगा। नेट काफ़ी मजबूत है, वुडन बॉडी स्पीकर है, दोनों का वेट भी ऑलमोस्ट सेम है, बट जो लुक है और डिज़ाइन है मुझे T seven double one two का ज़्यादा पसंद आता है as compare to T six double one two, but क्योंकि उसका डिज़ाइन काफ़ी थोड़ा सा हाइब्रिड है, आप देख सकते हैं। टॉप पे भी देखिए दोनों का हैंडल बहुत प्यारा दिया हुआ है सेवन डबल वन टू में, ये जो कैरी करने का हैंडल है। दोनों में आपको ट्रॉली व्हील्स भी मिल जाएंगे, ट्रॉली ट्रॉली व्हील्स तो हैं ही हैं इसमें। अब हम बात करते हैं कि इन दोनों में डिफरेंस क्या है। तो अगर आपको चार पर्टिकुलर माइक चलाने हैं, दो वायरलेस एंड दो वायर्ड माइक चलाने हैं, तो आपको T seven double one two खरीदना चाहिए। देखिए वन टू थ्री, तीन इनपुट चैनल है इसमें और दो वायरलेस माइक मिलेंगे, तो टोटल आप पांच instrument and mic T seven double one two में चला सकते हैं। लेकिन अगर आपको इतने सारे माइक चलाने की नीड नहीं है, आपका अगर दो वायरलेस माइक में ही काम हो जाता है, तो आपको T six double one two खरीदना चाहिए। यहाँ पर आपको एक माइक का इनपुट मिलेगा और एक गिटार का इनपुट मिलेगा। यहाँ पर एक गिटार का इनपुट है और दो माइक के इनपुट है। गिटार के इनपुट में आप कोई भी इंस्ट्रूमेंट कनेक्ट कर सकते हैं, ऐसा कंपलसरी नहीं है कि आप गिटार ही कनेक्ट करें। तो दोस्तों अगला मेरा कम, जो मेन डिफरेंस इन दोनों स्पीकर में है, आपको T six double one two में केवल इको मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारा इको है, ये माइक का वॉल्यूम है और ये इको है। सेवन डबल वन टू में आपको बहुत सारे इफेक्ट मिलने वाले हैं। तो अगर आपको, अगर आप एक प्रोफेशनल सिंगर हैं और अगर आपको इफेक्ट की ज़रूरत है तो T seven double one two ही आपको ख़रीदना चाहिए। यहाँ पर देखिए आपको माइक का ट्रेबल मिल जाएगा, मतलब आवाज़ आप थोड़ी सी तीखी कर सकते हैं जब आप सिंगिंग कर रहे होते हैं। माइक का बेस आपको मिल जाएगा, अगर आपको आवाज़ थोड़ी भारी करनी है तो आप माइक का बेस कंट्रोल कर सकते हैं। माइक का इको, माइक का डिले, तो ये चार कंट्रोल्स आपको मिल जाने हैं टोटल इसमें। Mic treble, mic bass, mic echo and mic delay. तो ये सारे controls T six double one two में नहीं हैं। तो अगर आप एक प्रोफेशनल सिंगर हैं, आपको इको एंड डिले दोनों की ज़रूरत है, तो आपको definitely T seven double one two ही ख़रीदना चाहिए। बाकी जो कंट्रोल्स हैं, गिटार का वॉल्यूम इसमें भी है, माइक का सॉरी हाँ गिटार वॉल्यूम इसमें भी है, गिटार वॉल्यूम आपको इसमें भी मिल जाएगा। स्पीकर का treble and bass and master volume control, speaker का treble bass and master volume control आपको इसमें भी मिल जाएगा। दोनों का आउटपुट सेम है, 120 वॉट आरएमएस आउटपुट दोनों का कंपनी कहती है, तो है भी काफ़ी लाउड है ये। मैंने जहाँ पर ये स्पीकर पर्टिकुलर यूज़ हो रहे हैं वहाँ पर मैंने सुना है कि इनकी आवाज़ ईजीली ढाई सौ तीन सौ फीट दूर तक जाती है, काफ़ी लाउड स्पीकर्स होते हैं ये। और बेस आपको हेवी मिलेगा इनमें, इको भी पावरफुल जनरेट होता है क्योंकि ये वुडन बॉडी के स्पीकर्स हैं। तो डेफिनेटली ये बहुत अच्छे स्पीकर्स हैं अगर आप घर में karaoke सिंगिंग करना चाहते हैं। माइक की बात करेंगे तो दोनों में यूएचएफ बॉडी के माइक मिलेंगे आपको, लेकिन T six double one two में आपको थोड़े से अभी डिज़ाइनरी अच्छे क्वालिटी के माइक मिलेंगे क्योंकि इसमें चेंजेस होके आ गए माइक। सेवन डबल वन टू में इंतज़ार है कि सेवन डबल वन टू में वो फाइबर बॉडी के माइक की जगह स्टील स्टील नेट वाले जो है माइक आ रहे हैं सिल्वर कलर के, वो भी आ जाएँ। तो हम T seven double one two में हम इंतज़ार करेंगे। जिस दिन अगर T seven double one two में वो वाले माइक भी आ जाएंगे तो ऑब्वियसली बात है T seven double one two की ख़रीदने की प्रायोरिटी बढ़ जाएगी, ये ज़्यादा बेनिफिट वाला हो जाएगा स्पीकर। प्राइसिंग रेंज की बात करें तो दोनों का प्राइसिंग रेंज में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, हल्का फुल्का डिफरेंस है जो कि नॉन कंसिडरेबल है।
नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट थिंग है, रिकॉर्डिंग की बात करूँ मैं तो रिकॉर्डिंग आपकी T six double one two में डायरेक्टली ब्लूटूथ मोड पे हो जाती है। ये बट, ये ब्लूटूथ बट, ये रिकॉर्डिंग बटन है। आप इस स्पीकर में पहले यूएसबी कार्ड कनेक्ट करेंगे। यूएसबी कार्ड कनेक्ट करने के बाद आप इसे ब्लूटूथ मोड पे लेके जाएंगे।
Bluetooth mode.
Bluetooth mode पे ले जाने के बाद में आप अगर रिकॉर्डिंग बटन प्रेस कर देंगे तो इसमें डायरेक्ट रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगी। डायरेक्ट रिकॉर्डिंग में आपको माइक का ऑडियो और बैकग्राउंड म्यूज़िक, जो कि अगर आप ब्लूटूथ मोबाइल से कनेक्ट करके प्ले कर रहे हैं तो रिकॉर्ड हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर आपको थोड़ा सा डिफरेंट है। यहाँ पर आपको Guitar Input में कनेक्ट करना होगा एक ऑक्स केबल लगा के, और उसके बाद आपकी जो रिकॉर्डिंग होगी वो ब्लूटूथ मोड पे होगी। लाइट चली गई है, थोड़ा सा इंटरप्ट हो गया वीडियो हमारा, लेकिन चलिए इसे फाइनली कंप्लीट कर सकते हैं। बैक पैनल में आप देख सकते हैं आरसीए केबल के थ्रू आप ऑक्स इनपुट ऑक्स आउटपुट ले सकते हैं और यहाँ पर पीछे कुछ भी नहीं है। जबकि यहाँ पर ये कंट्रोल जो है टॉप पे था, यहाँ पर सेवन डबल वन टू में कंट्रोल्स नीचे दिए हुए हैं। Power charging, power supply cable भी यहाँ पर नीचे आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये बहुत ही दोनों खूबसूरत स्पीकर्स हैं, ट्रॉली हैंडल के साथ में, ट्रॉली व्हील्स के साथ में आप इनको कहीं भी ले जा सकते हैं एंड यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। साउंड टेस्टिंग आप लिंक डिस्क्रिप्शन में जाइए और वहाँ से आप ऑर्डर, वहाँ से आप चेक करिए इनका साउंड टेस्टिंग। और ये दोनों ही खूबसूरत स्पीकर्स आप ऑर्डर करने के लिए मुझे कॉल कर सकते हैं, मेरा नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और डिटेल्स आपको मैं पूरी व्हाट्सएप पर भी शेयर कर दूंगा। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, कनेक्टेड रहिएगा।